साथियों, कल रिजर्व बैंक ऑफ India ने 2016-17 के आंकड़े प्रकाशित किए हैं और ये दिखाता है कि 2016-17 वर्ष में सबसे न्यूनतम बढ़ोतरी हुई है बैंक क्रेडिट में। पिछले 60 सालों में इतना कम गति से बैंक क्रेडिट नहीं बढ़ा है जितना कि 2016-17 में हुआ है। कल के रिजर्व बैंक के आंकड़े के अनुसार 2016-17 में बैंक क्रेडिट जो अर्थव्यवस्था में जाता है, उद्योग में जाता है, कृषि के लिए जाता है, व्यापार के लिए जाता है, मात्र 5% की बढ़ोतरी हुई है। और जैसा कि मैंने कहा, पिछले 60 सालों में यह हमें देखने को नहीं मिला। दूसरी बात, जो ऊर्जा मंत्रालय के आंकड़े प्रकाशित हुए हैं उनके वेबसाइट पर, वो दिखाता है कि 2016-17 में पिछले 15 सालों में इतना कम बिजली का जो प्लांट लोड फैक्टर होता है, हर एक बिजली के घर में एक प्लांट लोड फैक्टर होता है। इसका ये माने होता है कि जितना अधिकतम बिजली उत्पादन किया जा सकता है उसकी तुलना में कितना बिजली उत्पादन हुआ है, वो मानक है प्लांट लोड फैक्टर। हर एक बिजली के घर के लिए एक प्लांट लोड फैक्टर होता है, जितना अधिकतम बिजली उस बिजली घर से उत्पादन हो सकता है और कितना बिजली उत्पादन हुआ है। और 2016-17 में ये प्लांट लोड फैक्टर 60% है, 60%। पिछले 15 सालों में इतना कम नहीं हुआ। ये दो आंकड़े जो हैं, रिजर्व बैंक के आंकड़े बैंक क्रेडिट के संदर्भ में और ऊर्जा मंत्रालय के आंकड़े प्लांट लोड फैक्टर के संदर्भ में, ये साफ दर्शाता है कि जो बार-बार प्रधानमंत्री बोलते रहते हैं कि हमारी अर्थव्यवस्था मजबूत हो गई है, और इकोनॉमी टेक ऑफ कर गई है, बिल्कुल गलत है। मैं प्रधानमंत्री जी को कहना चाहता हूं, एक बार उन्होंने कहा था कि कैशलेस नहीं, लेस कैश। उसी भाषा में मैं प्रधानमंत्री जी को याद दिलाना चाहता हूं, अगर ऑफटेक नहीं है तो टेक ऑफ नहीं होगा। क्रेडिट का ऑफटेक नहीं है, बिजली का ऑफटेक नहीं है, और प्रधानमंत्री टेक ऑफ की बात करते हैं। तीसरी बात और सबसे चिंताजनक बात मैं समझता हूं, तीसरा जो आंकड़ा है, मोदी सरकार के पहले दो साल में संगठित क्षेत्र में मात्र 4.4 लाख रोजगार उत्पन्न हुए हैं, नए रोजगार। पहले दो साल जो आंकड़े आए हैं, और ये मेरे आंकड़े नहीं हैं, ये कांग्रेस पार्टी के आंकड़े नहीं हैं, ये श्रम मंत्रालय के आंकड़े हैं। मोदी सरकार के पहले दो साल में 4.4 लाख नए रोजगार उत्पन्न हुए हैं, सेवा के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में, संगठित क्षेत्र में। असंगठित की बात नहीं कर रहा हूं मैं, संगठित क्षेत्र की बात कर रहा हूं। और ये आंकड़े सरकारी आंकड़े हैं। इसकी तुलना में यूपीए टू के पहले दो साल में, क्योंकि ये जो सर्वे जो श्रम मंत्रालय करता है वो 2008 से शुरू हुआ था, यूपीए के पहले दो साल में 21 लाख 21 लाख नए रोजगार उत्पन्न हुए थे। तो यूपीए दो के पहले दो साल में 21 लाख और मोदी सरकार के पहले दो साल में 4.4 लाख, यानी कि यूपीए कार्यकाल में पांच गुना बढ़ा था, पांच गुना ज्यादा था रोजगार के अवसर जो उत्पन्न हो रहे थे। अगर ये तीन मानक अगर आप देखें, बैंक क्रेडिट जो बढ़ नहीं रहा है, गतिहीन है, बिजली जो प्लांट लोड फैक्टर है, जो बिजली का इस्तेमाल हो रहा है, जो बिजली पैदा हो सकता है पर बिजली का उत्पादन नहीं हो पा रहा है क्योंकि ये अजीब स्थिति है। हमारे देश में बिजली की कमी है, पर बिजली के घर में बिजली का उत्पादन नहीं हो पा रहा। और तीसरा जो मानक मैंने कहा है आपको, वो जो रोजगार के संदर्भ में सरकारी आंकड़े के अनुसार ही यूपीए सरकार यूपीए दो के पहले दो साल में पांच गुना ज्यादा था मोदी सरकार के पहले दो साल में। तो ये साफ है कि एक तरफ सरकार दावा कर रही है कि हम सात प्रतिशत से भी ऊपर जीडीपी का ग्रोथ हो रहा है, दूसरी तरफ हकीकत जो असली बात है, जो बता रहा है कि अर्थव्यवस्था स्थगित हो गई है, जो वृद्धि का दर होना चाहिए वो दिख नहीं पा रहा है। और इसका ये नतीजा ये है कि निवेश की गति, जो इन्वेस्टमेंट है, निवेश की वृद्धि गतिहीन हो गई है। अगर निवेश नहीं होगा तो रोजगार के अवसर नहीं बढ़ेंगे। निवेश का नहीं बढ़ना हमारे अर्थव्यवस्था के सामने सबसे बड़ी खतरा है, सबसे बड़ी चुनौती है। और इसके लिए प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री के पास कोई जवाब नहीं। सब जब संसद में उठाया जाता है तो इसका कोई जवाब नहीं मिलता है, बाहर जब उठाया जाता है इसका जवाब कोई नहीं मिलता है। और इसलिए आज मैंने सरकारी आंकड़े को लिए हैं और सरकारी आंकड़े से ही जनता के सामने हम ये रख रहे हैं कि बैंक क्रेडिट के आधार पर, बिजली के इस्तेमाल के आधार पर और रोजगार अवसर के उत्पन्न के आधार पर अर्थव्यवस्था चिंताजनक स्थिति में है, निवेश बढ़ नहीं रहा है। और इस माहौल में प्रधानमंत्री का दावा करना कि हम ये करेंगे वो करेंगे, डिजी धन बनाएंगे, अगर निजी धन नहीं है तो डिजी धन कहां से आएगा?
तो ये सब मैं समझता हूं बड़ी चिंता के विषय हैं। सरकार को इसको गंभीरता से लेनी चाहिए। जीएसटी भी अभी पारित हुआ है, जुलाई के पहले तारीख से कहा गया है कि जीएसटी लागू होगा और सरकारी सूत्रों ही कहते हैं, नीति आयोग के उपाध्यक्ष ने कहा है कि एक डेढ़ साल लगेंगे जीएसटी के असर को महसूस होने के लिए। तो इन हालात में हम समझते हैं कि अर्थव्यवस्था के चुनौती को गंभीरता से लेनी चाहिए और ये नहीं मानकर चलना चाहिए कि हमारे सात परसेंट से भी ऊपर जीडीपी आ रहा है तो सब कुछ ठीक है। सब कुछ ठीक नहीं है और हालात बिगड़ते जा रहे हैं, कोई सुधार नहीं हो रहा। ओके,
बीजेपी लो प्लांट फैक्टर के बाद भी यूपी के 20 घंटे रूरल एरिया में 18 घंटे बिजली देंगे।
सॉरी,
लो प्लांट फैक्टर के बाद भी भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हम अर्बन एरिया में 24 घंटे, रूरल एरिया में 18 घंटे बिजली देंगे। लो के बाद किसानों कर्जा माफ कर देते हैं।
देखिए, हाँ हाँ, आपने आपने सही कहा, आपने सही कहा।
What is your
सब सब जगह कह रहे हैं कि हम चौबीस बाई सेवन बिजली देंगे। हाँ हाँ, ऊर्जा मंत्री कहते हैं, मुख्यमंत्री भी कहते हैं, पर असलियत क्या है, हकीकत क्या है? प्लांट लोड फैक्टर, जैसे कि मैंने आपको समझाया, हर एक बिजली के घर में एक अधिकतम बिजली उत्पादन की क्षमता होती है, उसके तुलना में उस बिजली घर ने कितना बिजली उत्पादन किया वो प्लांट लोड फैक्टर है। अगर प्लांट लोड फैक्टर सिर्फ साठ प्रतिशत है, इसका माने यह है नाइन्टी परसेंट तक तो जा सकता है, पर जा नहीं पा रहा है क्योंकि बिजली खरीदने के लिए कोई नहीं है। यह अजीब सी स्थिति है। हमारे देश में बिजली की कमी है, पावर कट है, कई जगहों में अंधेरा ही अंधेरा है, और दूसरी जगह क्षमता आपने खड़ा किया है, बिजली के घर हैं और बिजली के घर में आप उत-, बिजली उत्पादन नहीं कर सकते क्योंकि उसको खरीदने के लिए कोई ग्राहक नहीं है।
तो जब प्रधानमंत्री बोलते रहते हैं कि हमने इतना मेगावाट कैपेसिटी डाला, असली बात यह है कि जो बिजली के घर बनाए गए हैं उनमें से कितना बिजली पैदा हो रहा है, कितना बिजली बाहर जा रहा है, कितना बिजली खरीद रहा, लोग खरीद रहे हैं। तो प्रधान मुख्यमंत्री कुछ भी कहें उत्तर प्रदेश में और ऊर्जा मंत्री कुछ भी कहें 24/7 हम ऊर्जा देंगे, पर हकीकत देखिए, हकीकत यह है कि 15 सालों में इतना कम प्लांट लोड फैक्टर नहीं देखने को मिला है। और दुनिया भर में लोग मानते हैं कि अर्थव्यवस्था की हालत को देखने के लिए एक मापदंड है plant load factor.
Sir, low credit में किसानों का कर्जा माफ किया है उत्तर प्रदेश में, इसको क्या ठीक है?
नहीं, कर्जा माफ के संदर्भ में तो ये, ये सही है, सही कदम है, पहला कदम है। कांग्रेस पार्टी ने कहा है, हमारे उपाध्यक्ष ने भी कहा है, कांग्रेस पार्टी की ओर से भी हमारे देश के नेताओं ने कहा है कि ये पहला कदम है, छोटा कदम है और कुछ करने बाकी हैं। और ये भी सही है कि गठबंधन के दबाव, हम हमारा पहला, पहला जो कॉमन रैली था, जॉइंट रैली समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की थी, और उसके पहले हमारे उपाध्यक्ष का किसान यात्रा जो था, कर्जा माफ बिजली हाफ, नारा तो हमारा यही था, कर्जा माफ बिजली हाफ। अब तक आधा कर्जा माफ हुआ है, बिजली हाफ की तो बात अलग है।
सर, मायावती ने जिस तरह से कहा है कि बीजेपी को हराने के लिए वो हर
मैं अर्थव्यवस्था पर बोल रहा हूं
So,
और मायावती जी को भी चिंता होनी चाहिए इन आंकड़ों से।
sir, I'm Sakatar from Republic. So overall, the parameters that you've just spelled out, how is now Congress as a principal opposition going to really counter BJP government on uh, these parameters that we've talked about?
Lowest increase in bank credit for the last 60 years, lowest plant load factor in the last 15 years, and lowest rate of addition to employment in the organized sector in recent years. This is the reality. This is the hard reality. There is no point in the Prime Minister and the Finance Minister taking refuge in figures of GDP growth, 7%, 7.5%, they're meaningless numbers. And frankly, the world does not believe India's GDP numbers. No longer. They no longer believe India's GDP's numbers.
So one more question, but it's not pertaining to this. So, uh, is Congress planning?
No, please ask if it is related to this. If it is not, you can hold on to it. I'm trying to keep this focused. You know, I don't want, there are 20 different things that you will ask me on.
Sir, Congress is challenging the GDP rate.
If you are telling the world is not believing.
देखिए, जीडीपी जिस आधार पर जीडीपी कैलकुलेट किया जाता है वो हर पाँच साल हर दस साल बदलते रहता है। हमारे कार्यकाल में भी बदला और अभी भी बदला है। हम उसके खिलाफ नहीं हैं, हम सीएसओ के खिलाफ नहीं हैं, पर अगर आप बदलते हैं तो पिछले के जो आंकड़े हैं उसको भी बदलिए ना, वो नहीं बदला उन्होंने। अगर जो नया फॉर्मूला इन्होंने निकाला है जीडीपी के एस्टिमेट करने के लिए, अगर वो पिछले पाँच छः सालों तक लागू होगा तो क्या दिखाई देगा वो हमें पता नहीं है। तो मैं, मैं नहीं कह रहा हूं कि मैनिपुलेशन हुआ है, ये नहीं मैंने कह रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि जीडीपी के एस्टिमेशन में काफी महत्वपूर्ण खामियां हैं, उसका नजरअंदाज किया गया है और जीडीपी के वृद्धि के अल-, अलावा और भी मापदंड होते हैं, जैसा कि मैंने कहा बैंक का क्रेडिट है, बिजली का इस्तेमाल है, रोजगार क्रिएशन है, उसको अगर आप देखें वो बिल्कुल विपरीत एक पिक्चर दिखाता है।
All this is not impacting BJP's electoral performance at all.
I can't hear her.
Are you able to Is not that you are unable to reach out to people, uh, the actual
All this is not impacting BJP's electoral performance.
Adding to that, the fact that you are saying again and again, adding to that, the fact that what you are telling the public, the public is not believing you as it looks like.
And the other point is,
Takes time. It takes time for the public to realize that the introduction of Aadhaar will mean no pensions, no food, no, uh, wage employment under Mahatma Gandhi Narega. In Rajasthan, 30% of those entitled for wheat rations are not getting wheat because of compulsory biometric identification. But it takes time, you know, it, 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 it will take time for this message to go. It will take time for, uh, the false claims being made by the government to be understood in their totality. People are already beginning to feel that there has been no improvement. And let's also face it, there is an enormous atmosphere of fear in this country.
People are not speaking openly now as much as they were 3 years ago. All the great champions who were criticizing the government of the day 4 years ago, 5 years ago, have been silenced because of the atmosphere of fear. It will take time, and I'm sure that the reality will sink in. GST is not going to be easy. It's going to be, it's going to present a lot of practical problems. And the way it has been done, it will make things worse. So, but it will take time. It's not instant. I mean, it's, I'm not saying that this is going to reflect itself in electoral performance instantaneously. Okay.
Sir, sir, sir. On the electricity policy, you are the first person to prepare a white paper uh, overhauling the electricity. Do you think that the whole, the whole formulation needs a revivification and also obviously the, the rate at which we are producing power is not
See, in electricity, in electricity, what is happening? Huge capacity has been created. That capacity is not generating the power in a country where there is power shortage. This is the great irony. You need power, you have a power shortage, you have the power capacity, and yet your plant load factor is 60%. How does Mr. Piyush Goyal explain this? That is the reality.
Sir, at plant low factor, you are justifying, you are not justifying the claim of the I mean, of, of the demand.
The, the low, the low plant load factor, low plant load factor ये दर्शाता है कि इकोनॉमी जो जिस तरीके से गति होनी चाहिए इकोनॉमी का वो नहीं है।
At the low credit, you are justifying the
If the economy is sluggish, the demand for electricity is sluggish. If the demand for electricity is sluggish, your plant load factor is low. अगर क्रेडिट का डिमांड नहीं है, अगर बिजली का डिमांड नहीं है, तो ये क्या दर्शाता है कि अर्थव्यवस्था काफी चिंताजनक स्थिति में है। जैसे इसीलिए मैंने कहा, प्रधानमंत्री जी के भाषा में ही मैंने कहा, ऑफ टेक नहीं है तो टेक ऑफ नहीं है। वो भाषा वो समझेंगे, ये पीएलएफ क्रेडिट वो समझेंगे नहीं। ऑफ टेक नहीं है तो टेक ऑफ नहीं है, वो बिल्कुल समझ जाएंगे।
Sir, can I ask the other question? Sir, is the opposition, Congress is, are you satisfied with the way uh, we have diplomatically responded to Jadhav narrative. There's a lot of, uh, there are voices from Congress saying there should be a step up in diplomatic offensive against Pakistan. What is Congress's position on it?
I think uh, you should ask the people who are directly associated with it.
Sir, what is Congress's position on it?
I think the Congress's position was stated very categorically, both in the Lok Sabha and as well as in the Rajya Sabha, that in the matter of Mr. Kulbhushan Jadhav, there can be no politics, that we believe that the court proceedings, the judicial proceedings under which he has been sentenced, do not inspire any confidence, do not have any credibility. Consular access was denied. And I think, uh, I didn't hear the Lok Sabha intervention, but I heard Mr. Ghulam Nabi Azad in the Rajya Sabha reiterate, not once but twice, that this is a matter on which we are with the government and that this is something on which there can be no political brownie point scoring.
You're on the same page with the BJP on this.
Sorry?
You're on the same page with the government on this.
We are on the same page as for in believing that the judicial process that Pakistan has adopted for sentencing Mr. Jadhav lacks any credibility, lacks any legitimacy, and the basic fact is that India has demanded consular access 14 times, and 14 times it has been rejected.
इस सवाल को क्या मैं हिंदी में, इस सवाल को क्या मैं हिंदी में पूछ सकता हूँ? क्या आपको लगता है कि भारत सरकार ने कुलभूषण जाधव जब से गिरफ्तारी, उनकी गिरफ्तारी की खबर आई और वीडियो आया, वो सारे कदम जो सरकार को कूटनीतिक स्तर पे उठाने चाहिए थे, क्या उसको उठाया सरकार ने? कांग्रेस
हमारे कांग्रेस पार्टी को जो कुछ कहना था लोकसभा में और राज्यसभा में कहा गया है। जहां तक राज्यसभा के सवाल है, जो मैंने सुना था गुलाम नबी आज़ाद जी को, उन्होंने कहा था कि इस मामले में कोई राजनीति नहीं हो सकती है और जो प्रक्रिया पाकिस्तान ने अपनाया था इसके लिए उसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, कोई लेजिटिमेसी नहीं है। भारत सरकार ने मांगा था, चौदह बार मांगे थे कॉन्सुलर एक्सेस, वो दिए नहीं गए। और विदेश मंत्रालय और विदेश मंत्री की ओर से जो बयान आया था कि जो कुछ हमें करना है, army staff mercy petition, chief of army staff के लिए मर्सी पिटिशन, पाकिस्तान के राष्ट्रपति के सामने मर्सी पिटिशन, वो सब जो कदम उठाएंगे सरकार, उसका हम पूरा समर्थन करेंगे। गुलाम नबी आज़ाद जी ने साफ कहा था और इसके अलावा और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है।